मश्रूर फिल्म स्टार श्रीदेवी की मौत के मामले से जुड़ी इस वक्त एक और बड़ी खबर आ रही है खबर हमें ये मिल रही है कि जिस होटेल में डिनर के लिए श्रीदेवी और बोनी कपूर जाने वाले थे 24 फरवरी को वहाँ कोई बुकिंग नहीं थी सीधे रुख करना चाहेंगे नियूजरूम का मेरी सहयोगी अमांदरा मौजूद है उनके साथ हमारे सहयोगी यासर मौजूद है जे अमांदरा थोड़ा और प्रकाश जाली इस खबर पर बिल्कुल नहीं हाँ श्री देवी की जो मौत है वो अब बहुत बड़ी मिस्ट्री बनती जा रही है और हर रोज कोई नया ट्विस्ट इस मामले में आ रहा है और जो बड़ी खबर आप दे रहे हैं पूछा के आप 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 जैसे बता रहे हैं के सप्राइज डिनर पर ले जाने वाले तो कहां ले जाने वाले थे जो नाम उन्होंने बताया और उस पर पूछताच की गई वहां पर वो जाने वाले थे लेकिन बुकिंग नहीं थी उसके अलावा होटल से जब हमारी बात हुई है तो होटल में वो होटल के करमचारियों से बातचीट हो रहे हैं और जो 22 वी मंजल है वो पूरी तरह सील कर दी गई है वहाँ जाच होगी लेकिन अभी पुलिस ने बाचीत किये होटल से और पता लगाने ही कोशिश की जा रही है कि उस रात क्या हुआ था किसने सबसे पहले देखा होटल के कौन से करमचारी थे जो उनके शफ को देख के आए और बाहर ले जाने में मदद की वो सब बातें चल रही है लेकिन ये अभी तक चुकि बाड़ी रिलीज होने की हाला कि खबर है कि आज दुपहर को रिलीज करती जाएगी लेकिन बोनी कपूर के बारे में अभी तक कोई ओफीशल बयान नहीं आया है उसका इंतजार करते हैं क्योंकि तीसरा दिन है आज आप चाहे कुछ भी कहें कि बाड़ी आज रिलीज हो रही है लेकिन तीन दिन हो चुके हैं तीसरा दिन है और अभी तक मामला क्लियर होता हुआ सीक्वेंस ऑफ इविंज घटना क्रम बिल्कुल क्लियर नहीं है।